हिन्दू धर्म में गति और कर्म के अनुसार मरने वाले लोगों का विभाजन किया गया है और मुख्यतः पांच प्रकार के प्रेत होते हैं। इन प्रेतों का विभाजन भूत, पिशाच, कुष्मांड, ब्रह्म राक्षस तथा Betal के रूप में किया गया है। प्रेत योनि में जाने वाले लोग अदृश्य और बलवान हो जाते हैं। सभी मरने वाले इसी योनि में नहीं जाते और सभी मरने वाले अदृश्य तो होते हैं परंतु बलवान नहीं होते। ये आत्मा के कर्म और गति पर निर्भर करता है। आइए विस्तार से जानते हैं इन सभी पांच प्रकार के प्रेतों के बारे में। on ganpataye channel में आपका स्वागत है। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक अवश्य करें। ब्रह्म राक्षस। ब्रह्म राक्षसों की गिनती हमारे सनातनी धर्म ग्रंथों में सर्वोच्च राक्षसों में की जाती है। ब्रह्म राक्षस मूलतः ब्राह्मण वर्ग की आत्माएं होती हैं जो मृत्यु के अंत तक धर्म का पालन और आध्यात्मिक शक्ति से युक्त रहते हैं। ब्रह्म राक्षस को देव तुल्य गंधर्वों से भी ऊपर की योनि माना गया है। ब्रह्म पुराण अध्याय चौरानवे में पार्वती जी जब भगवान शिव से राक्षसों के बारे में प्रश्न करती हैं तो शिव जी उनसे कहते हैं, देवी, लोक धर्म के प्रतिपादक शास्त्र और प्राचीन मर्यादा को प्रमाण मानकर जो उसका अनुसरण करते हैं वह दृढ़ संकल्प एवं यज्ञ में तत्पर माने जाते हैं, परंतु जो मोह के वशीभूत हो अधर्म को ही धर्म मानते हैं वह व्रत और मर्यादा का लोप करने वाले मानव ब्रह्म राक्षस होते हैं। ब्रह्म राक्षस को और विस्तार से ब्रह्म पुराण अध्याय पचानवे में एक ब्रह्म राक्षस और चांडाल की कथा के माध्यम से बताया गया है। इस कथा पर हम संपूर्ण वीडियो बना चुके हैं, आप हमारा वह वीडियो देख सकते हैं। भूत। हमारे धर्म ग्रंथों के अनुसार भूतों की गिनती दिव्य प्राणियों में की जाती है। ब्रह्मांड पुराण के अनुसार भगवान शिव ने नील लोहित रुद्र के रूप में भूतों की रचना की थी और उनकी आकृति नील लोहित जी के ही जैसी थी। झुके हुए अंग, लंबे कान, मोटे लटकते होंठ, लाल आंखें, भारी भौहें, लंबे नुकीले और उभरे हुए दांत, लंबे नाखून, धूल से भरे उलझे बाल आदि इन भूतों की विचित्र विशेषताएं थी। संगीत से घृणा करने वाले ये जीव नागों को अपने यज्ञोपवीत के रूप में प्रयोग करते हैं। पुराणों में रुद्र को भूत का प्रधान माना गया है, इसीलिए रुद्र को भूत नायक, गणनायक, रुद्र अनुकार, भाव परिषद आदि नामों से भी जाना जाता है। सामान्य तौर पर सभी भूतों के स्वामी को रुद्र के नाम से ही संबोधित किया जाता है, परंतु वामन पुराण के अनुसार रुद्र कोई एक ही व्यक्ति नहीं है। वामन पुराण में वीरभद्र जी को एक रुद्र के रूप में भूतों का स्वामी बताया गया है और वहीं मत्स्य पुराण में नंदिकेश्वर जी को एक रुद्र के रूप में भूतों का स्वामी दर्शाया गया है। वामन पुराण में भूतों की संख्या ग्यारह करोड़ बताई गई है। इनमें स्कंद, सखा, भैरव प्रमुख हैं। इनके अधीन असंख्य भूत हैं। जब भगवान शिव का अंधकासुर से युद्ध हुआ था तो उस समय भूतों ने भगवान शिव जी की ओर से युद्ध लड़ा था तथा देवों के साथ मिलकर और भी कई असुरों के साथ भूतों ने युद्ध लड़े थे। कुछ लोक कथाओं के अनुसार भूत कई जादुई तथा मायावी शक्तियों के स्वामी होते हैं। पिशाच।
महाभारत के आदि पर्व प्रथम अध्याय के अनुसार ब्रह्मकल्प के आदि में ब्रह्मा जी ने 18 प्रजापतियों, यक्षों, गंधर्वों तथा पिशाचों की रचना की थी। कई कथाओं में पिशाचों को महर्षि कश्यप और दक्ष पुत्री क्रोध वर्षा के पुत्र कहा गया है। पिशाचों के अतिरिक्त कई सर्प और विषैले जीवों की उत्पत्ति भी क्रोध वर्षा से ही हुई थी। पुराणों में इन्हें मांस भक्षी बताया गया है। पिशाचों का भोजन मांस है और वे मृत या जीवित दोनों ही जंतुओं का रक्त पी जाते हैं। ये इच्छाधारी होते हैं और किसी का भी रूप धर सकते हैं। जैसे कई राक्षस पीड़ित की देह में प्रविष्ट होकर रक्त पीते हैं, वहीं पिशाच पीड़ित को प्रताड़ित कर उसका रक्त निचोड़ लेते हैं। पिशाच एक नकारात्मक ऊर्जा है। वे मुख्यतः जीवित मनुष्यों पर ही प्रभाव डालते हैं। जिन पर पिशाच सवार होता है वह व्यक्ति एकांत में ही अपना समय व्यतीत करना पसंद करता है। Betal. विक्रम और Betal की कहानियां विश्व साहित्य के धरोहरों में से एक हैं, जो हम सबने ही सुनी और पढ़ी हैं। इन्हें Betal पच्चीसे के नाम से जाना जाता है, जिसमें Betal प्रतिदिन एक कहानी सुनाता है और आखिर में राजा से ऐसा प्रश्न कर देता है कि राजा को उसका उत्तर देना ही पड़ता है। शिव और कालिका पुराण में उन्हें शिव गणों में से एक ही माना गया है। पिशाचों में जो सबसे शक्तिशाली होते हैं उन्हें ही Betal कहा जाता है। ये काल भैरव के भक्त और सेवक के रूप में नियुक्त होते हैं। बेतालों की कई शाखाएं हैं और भारत में कुछ स्थानों पर तो Betal स्वामी के मंदिर भी हैं। कुष्मांड ये भी Betal और पिशाच आदि की श्रेणी में ही आते हैं और अधिकांश पुराणों में इन्हें भी भगवान शिव के गणों के रूप में ही वर्णित किया गया है। ये शवों के मांस का भक्षण करते हैं तथा उनका रक्त पीते हैं। ये जीवित प्राणियों में कई प्रकार के रोग उत्पन्न करने में सक्षम होते हैं। श्रीमद् भागवत पुराण के दशम स्कंद में ये कहा गया है कि डाकिनी, राक्षसी और Kushmanda आदि छोटे बच्चों के लिए अति घातक हैं तथा भूत, प्रेत, पिशाच, यक्ष, राक्षस और विनायक, कोटरा, रेवती आदि शरीर, प्राण तथा इंद्रियों का नाश करने वाले हैं। भगवान शिव को भूतनाथ कहा जाता है क्योंकि भूत, प्रेत, प्रमथ, गुह्यक, शाकिनी, पिंडक, कुमान, Betal, विनायक और ब्रह्म राक्षस तथा अन्य नरक के स्वामी वे सभी उनके अधीन हैं। इन सभी ने भगवान शिव द्वारा लड़े गए कई युद्धों में उनकी सहायता की थी। कुष्मांड को लेकर हमें केवल इतनी ही जानकारी मिल पाई। आगे कभी हमें इन सब की और भी जानकारी मिली तो इन सब पे हम और विस्तृत वीडियो बनाएंगे। जय भोलेनाथ। आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो अवश्य पसंद आया होगा। कृपया इसे लाइक और शेयर जरूर करें। किसी भी प्रकार की त्रुटि के लिए आप सबसे क्षमा याचना करते हुए आपसे निवेदन है कि प्रेम पूर्वक परमपिता परमात्मा को मन में धारण करें और बोलें, वैदिक सनातन धर्म की सदा ही जय।